नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel basic knowledge पे। तो दोस्तों आज के टॉपिक में हम लोग बात करेंगे UPSSSC pet का जो एग्ज़ाम होने वाला है। लोग कह रहे हैं कि इसकी मेरिट कितना जाएगी। बहुत सारे स्टूडेंट का यही सवाल रहता है कि मेरिट कितना जाएगी। कहीं नोटिफिकेशन में कुछ दिया नहीं है कि कितने नंबर पे आपका जो है UPSSSC pet जो है क्वालिफाई हो जाएगा। तो पेट को लेके काफ़ी सारी कन्फ्यूजन है, जो बहुत सारे स्टूडेंट परेशान रहते हैं कि कितना मेरिट जाएगा। यही सबके मन में परेशानी है कि कितना जाएगा, कितना नंबर लाएं कि हम अगले राउंड के लिए एलिजिबल हैं। तो जो भी स्टूडेंट हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, आप वीडियो को पूरा देखिए, आप खुद समझ जाएंगे कि हमको कितना नंबर लाना है। देखिए, हम ये पेट का एग्ज़ाम देने के पहले जो है हम देखेंगे कि 2015-16 में भर्ती आई थी लेखपाल की, तो उसमें जो है फाइनल सिलेक्शन कितने नंबर पे हुआ था। जो भर्ती 12,000 थी और उसका फाइनल सिलेक्शन जो है, जो लेखपाल बन चुके हैं वो कितना नंबर लाए थे। तो उसमें देखिए जिला वाइज भर्ती थी, कहीं पे 72 मेरिट गया था, कहीं पे 70 गया था, कहीं पे 68 गया था, कहीं 65 गया था, कहीं 66 गया था। तो हमने एक ओवरऑल एवरेज निकाला कि मतलब अगर सभी जो ज़िलों को मिला दिया जाए तो ओवरऑल जो उत्तर प्रदेश में है वो एवरेज लगभग 66 से 67 नंबर आ रहा था। 66 से 67 नंबर, मतलब भर्ती कितनी थी 12,000। 12,000 भर्ती में 66 नंबर पे, जबकि उसमें इंटरव्यू भी था। जो इंटरव्यू में 20 नंबर का इंटरव्यू था तो 20 में कोई कोई 18 पा गए थे, कोई 17 पा गए थे, कोई 19 पा गए थे। तो वो भी एक प्लस पॉइंट था और उसमें माइनस मार्किंग नहीं थी। तो जब इतना कुछ था तब जो हमारी फाइनल मेरिट कितने पे बनी थी, 67 से 68 नंबर, 67, 67 या 68। तो 12,000 सीट में जब 67 नंबर पे सिलेक्शन हो जा रहा है, तब देखिए अब यहाँ कहानी यहाँ UPSSSC pet में हम समझते हैं। पेट के थ्रू जो एग्जाम होने वाला है, जो भर्ती आएंगी लगभग 50,000, टोटल भर्तियाँ लगभग 50,000 हैं, जिसमें लेखपाल का 9,000 लगभग है। तो अब 50,000 है तो ऐसा तो है नहीं कि 50,000 है तो 50,000 लड़के को पेट में क्वालिफाई कराया जाएगा। अगर उतना क्वालिफाई कराना है तो पेट का मतलब क्या है, फिर वही पेपर मेन पेपर हो गया कि मतलब एक ही पेपर पे सिलेक्शन हो गया। तो पेट में कम से कम 20 गुने लड़के क्वालिफाई होंगे, 15 से 20 गुना लड़के। अब अगर 50,000 सीट है पेट के थ्रू जो क्वालिफाई करेंगे तो इसके बाद जो लगभग टोटल वैकेंसी आने वाली है वो लगभग 50,000 है। तो 50,000 का 20 गुना कितना होगा, 10 लाख। 10 लाख लड़कों को क्वालिफाई कराना होगा। और अगर केवल लेखपाल वालों को मान लीजिए क्वालिफाई करा रहे हैं, 9,000 सीट है। अब 9,000 सीट का अगर 20 गुना करेंगे तो 9 दूनी 18, 1,80,000 लड़के हो रहे हैं। अब आप खुद समझ जाइए कि जब 12,000 सीट थी 2015 में लेखपाल की, तो 66 नंबर पर मेरिट बनी थी, 66 से 67 नंबर वाले लड़कों का हो गया था। और जब 1,80,000 क्वालिफाई कराएंगे तभी 70 पे मेरिट जाएगी। ये मेरिट कम जाने का और रीजन देखिए, 1,80,000 ये हैं, और फिर इसी डेट में SSC CGL का पेपर है और कुछ लड़के ज़रूर छोड़ेंगे। सरकार का अनुमान था कि लगभग 40 लाख फार्म पड़ेगा पेट में, लेकिन पड़ा कितना है, 20 लाख। तो फार्म वैसे आधा पड़ा है। और इसके बाद जो है यहाँ SSC CGL का उसी दिन पेपर है और यूनिवर्सिटी का पेपर है, तो आधे लड़के इधर उधर चले जाएंगे, आधे लड़के भर नहीं पाए हैं। और फिर इसके बाद 2 से 3 दिन उधर जो साइट एकदम चल नहीं रही थी, मैक्सिमम लड़के सोचते हैं हमें कि 2-1 दिन पहले भरेंगे, तो वो इस नाते नहीं भर पाए। तो इन सब रीजन के अनुसार जो हम देख रहे हैं कि जो इसका मेन कट ऑफ जाएगा फाइनल UPSSSC pet का, वो 30 से 35 नंबर रहेगा। मतलब जो भी स्टूडेंट 30 नंबर या 35 नंबर लेके आएंगे, वो इसके बाद जो है UPSSSC के थ्रू जितनी भी वैकेंसी आएंगी उसमें पेपर देने के लिए एलिजिबल हैं। 1,80,000 अगर केवल लेखपाल का ही मान लें तब भी इसमें लगभग 40 नंबर से नीचे मेरिट आ जाएगी। अगर केवल लेखपाल की भर्ती मतलब 9,000 को ही लेके अगर हम दुगना क्वालिफाई कराएंगे 20 गुना, तो 1,80,000, इसी में लगभग 35 से 40 नंबर तक मेरिट आ जाएगी। लेकिन अगर हम 50,000 को देखेंगे टोटल भर्ती, तो लगभग 30 नंबर जो लड़का पाएगा वो क्वालिफाई हो जाएगा। तो यही बताना था, आप खुद अपने दिमाग से सोचिए कि कैसे 80 नंबर पे मेरिट जाएगा, 70 नंबर पे। कोई बता दीजिए, कोई वैकेंसी ऐसी बताइए जो 70 नंबर 80 नंबर पे मेरिट गया हो, जिसमें 10-20 हज़ार सीट हो। अगर 150 सीट है तो उसमें चला जाता है 75-80, लेकिन 10-20 हज़ार 50,000 सीट है तो वहाँ कैसे 80 नंबर पर मेरिट जाएगा। तो चलिए यही हमको बताना था, आप कन्फ्यूजन से दूर रहिए और UPSSSC pet की तैयारी करिए, पेट को क्वालिफाई करिए, इसके बाद लेखपाल की तैयारी करिए। चलिए आज के लिए बस इतना ही।